हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल AkStudyNotes में। आप सभी दोस्तों का मैं अमित shukla बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में बात करेंगे दोस्तों ba 4th semester के सभी छात्र छात्राओं का जिनका political science सब्जेक्ट है, और political science में हम कुछ नए प्रश्नों के साथ आप लोगों के बीच में उपस्थित हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, इस तरीके से प्रश्न आपके हर वीडियो में हम आपके साथ उपस्थित होते हैं जो आपके पेपर से रिलेटेड हो, और आपको कुछ नए जो टॉपिक्स होते हैं उसको भी यहाँ पे हम क्लियर करते चलते हैं जो आपके जो बुक्स है उससे संबंधित होते हैं। तो I hope आपको ये सारे जो क्वेश्चंस हैं ये आप लोग के लिए बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो। जो ये प्रश्न है दोस्तों, जो हम यहाँ पे जो टॉपिक पे हम चर्चा करेंगे वो है दोस्तों कि हीगल के द्वंद्वात्मक पद्धति के बारे में, यानी कि जो हीगल महोदय जी के जो द्वंद्वात्मक पद्धति है उसके बारे में। तो यहाँ पे हम इस तरीके से प्रश्न जो है वो आपके पेपर में पूछा जाता है, यानी यहाँ पे सेक्शन सी का जो ये प्रश्न है दोस्तों, ये हमेशा आपके political science के पेपर में लगभग लगभग आपके पेपर में आया है। जितनी बार अगर आप ईयरली वाला पहले देख लें तो भी आपके पेपर में आया था, और जो आपका अब आने वाले जो विगत वर्ष के पेपर हैं आपके जुलाई और अगस्त में, यानी कि जुलाई लास्ट जुलाई और अग-, जून जुलाई के लास्ट में पेपर होंगे, होने ही हैं सेकेंड सेमेस्टर, 4th semester और सिक्स सेमेस्टर के। तो I hope आप लोग जितने भी छात्र छात्राएँ हैं 4th semester के, उनके लिए ये जो वीडियो है बहुत ही लाभदायक होगा, और हम आप लोग के बीच में कुछ नए टॉपिक से पढ़ाने का, अ, जो टाइमिंग है वो सेट करके हम आपको आगे की ओर ले जाएंगे, जो आपके पेपर में सबसे ज़्यादा प्रश्न हमारे चैनल से मिले। तो दोस्तों चैनल में नए हैं तो ज़रूर लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, प्लस में बेल आइकन दबा दीजिए, आने वाले, आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक बिल्कुल मिलता रहे। अब दोस्तों जो हीगल महोदय जी के अनुसार द्वंद्वात्मक पद्धति है, इसके बारे में इन्होंने क्या लिखा है, इनके कहने का क्या मतलब है और इन पे जो खंडन किया गया है उनके बारे में यहाँ पे हम आपको बताएंगे। अब जो आंसर में आपको लिखना होगा दोस्तों, सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे हीगल के द्वंद्वात्मक पद्धति। इसमें लिखेंगे कि हीगल महोदय जी के अनुसार दर्शन का आधार स्तंभ बताया है, विश्वात्मा की आधारणा और विश्वात्मा की विशेषता ही है। विश-, इसकी जो विशेषताएं हैं वो सतत गतिशीलता, यानी कि विश्वात्मा की जो अवधारणा है, यानी विश्वात्मा का मतलब है कि सतत गतिशीलता। अतः हीगल ने विश्वात्मा की इस स्वप्रेरित गतिशीलता को अभिव्यक्त करने वाली पद्धति को द्वंद्वात्मक प्रक्रिया का नाम दिया है। यानी कि इन्होंने कहा है कि जो स्वप्रेरित गतिशीलता हो, क्या हो, स्वप्रेरित गतिशीलता को अभिव्यक्ति, अभिव्यक्ति का मतलब होता है इसे हम ग्रहण करके इस पद्धति को हम द्वंद्वात्मक पद्धति का इन्होंने नाम दिया है हीगल जी ने।
उसने अपने समस्त विद्वानों को द्वंद्वात्मक पद्धति द्वारा विवेचित भी किया है। द्वंद्वात्मक पद्धति का विचार हीगल जी के अनुसार के दर्शन का मूल तत्व यानी कि मूल तत्व अवश्य है, किंतु यह उसका मौलिक विचार नहीं है। इन्होंने क्या कहा है कि वस्तुतः इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग सुकरात जी ने किया था और हीगल जी ने हीगल जी ने यूनानियों के विचार में द्वंद्वात्मक पद्धति को ग्रहण करते हुए उसमें मौलिक परिवर्तन को दिए और इस विवाद के स्तर को उठाकर वाद प्रतिवाद और संवाद के स्तर पर ले लिया। हीगल जी के अनुसार यूनानियों के विचार में द्वंद्वा द्वंद्व के प्रक्रिया के दो ही चरण थे। उदाहरण के तौर पर उनके विचार में राजतंत्र प्रतिवाद निरंकुश यानी कि निरंकुश तंत्र था, परंतु हीगल जी ने इस प्रक्रिया की जटिलता को दर्शाते हुए उनका कहना है और इनका जो इनके जो मत है वो तीन प्रकार के चरण बताए हैं। कौन कौन से? हीगल जी ने वस्तु की वास्तविकता की पहचान में तीन चरण होते हैं। कौन कौन से बताए हैं दोस्तों? इसमें फर्स्ट नंबर है उनका उसका होना, सेकंड नंबर उसका प्रतिरोध अर्थात वह क्या नहीं है, जो द्वंद्व जो है यानी कि जो हीगल जी के जो जटिलता का जो जटिलता को दर्शाया गया है जिनके द्वंद्वात्मक के बारे में। थर्ड नंबर बताया कि दोनों का संश्लेषण अर्थात उसका बन जाना। हीगल जी के मतानुसार विश्वात्मा के विकास क्रम में राज्य एक विशिष्ट स्थान पर है, पर विश्वात्मा के विकास की प्रक्रिया किस प्रकार होती है, इसकी प्रमुख सोपान कौन-कौन से हैं तथा राज्य किस लिए विशिष्ट स्थान है, ये बात सब बातें द्वंद्वात्मक प्रक्रिया से ही जानी जा सकती है। हीगल जी का कहना है कि मानव सभ्यता का विकास सीधा और सपाट नहीं है, वह टेढ़ा मेढ़ा है, जिसे हम अध्यात्म यानी कि आध्यात्मिक चिंतन या बुद्धि द्वारा जाना जा सकता है। विकास प्रक्रिया गतिशील तथा द्वंद्वात्मक है, साथ ही यह आंतरिक विरोध के द्वारा संचालित होती है। इसका प्रत्येक सोपानवाद, प्रतिवाद तथा संवाद से बनी त्रयी के रूप में दृष्टिगोचर होता है। मानव बुद्धि धीरे धीरे सत्य की ओर उन्मुख होती है। किसी भी विषय के सत्य की जो प्रथम झलक मानव बुद्धि से को मिलती है और यही वाद है। आगे चलकर जब मनुष्य को अपनी उसकी अपूर्णता का आभास होता है और नए सत्य की खोज करता है तो वह प्रतिवाद को जन्म देता है। परंतु वाद का की भांति यदि प्रतिवाद भी आंशिक सत्य होता है तो पूर्ण सत्य नहीं है। अतः शीघ्र ही उसकी असत्यता का आभास भी मानव बुद्धि को होने लगता है और उसकी विरुद्ध भी प्रतिक्रिया प्रारंभ हो जाती है।
मनुष्य फिर वाद और प्रतिवाद के आंशिक सत्यों का मेल कर संवाद के रूप में एक नवीन सत्य की खोज करता है और इस प्रकार मनुष्य प्रत्येक नई यानी कि तरई द्वारा सत्यान्वेषण एक सीढ़ी चढ़कर उच्च स्तर पर पहुँचने का प्रयास करता है। आगे चलकर संवाद पूर्ण सत्य होने के अभाव में स्वयं वाद बन जाता है तथा विकास प्रक्रिया एक नई, एक नवीन तरई को जन्म देते हैं। इस प्रकार वाद प्रतिवाद और संवाद का क्रम अबाध गति से चलता रहता है और यह क्रम सदैव आगे की ओर बढ़ता रहता है और तब तक बढ़ता रहेगा जब तक कि विकास की प्रक्रिया पूर्ण नहीं हो जाती और पूर्ण सत्य की प्राप्ति नहीं होती है। यह संवाद, वादवाद और प्रतिवाद दोनों को का समन्वित रूप होने के कारण इन दोनों से विकास की उच्च स्थिति का द्योतक होता है। लेकिन विकास की प्रतिक्रिया यहाँ आकर रुकती है नहीं, वरन निरंतर जारी रहती है। अतः कालांतर में यह संवाद पुनः वाद में अपने आप को परिवर्तित कर लेता है और पुनः अपने प्रतिवाद को जन्म देता है, जिससे पुनः संवाद में स्थिति पैदा होती है। और इस तरह वाद प्रतिवाद संवाद का प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है और सभ्यता अपने विकास के मार्ग पर अग्रसर होती रहती है। अतः हीगल जी के अनुसार सभ्यता के विकास का मार्ग त्रिकोणात्मक है, जो अभी हम आपको यानी कि पिक्चर के माध्यम से दर्शाएँगे, जिससे आपको आगे की ओर मिलेगा। हीगल जी के अनुसार विश्वात्मा की विकास श्रृंखलावाद, प्रतिवाद एवं संवाद के अनेक तरई समूहों से बनी है। प्रत्येक तरई की व्यापकता में अंतर है। कोई तरई काफ़ी लंबी, कोई उसमें कम व्यापक रही। सर्वव्यापक तरई तर्क, प्रकृति और आत्मा है, जिसके अंतर्गत अन्य तरई समूह भी आ जाते हैं। सर्वव्यापक तरई को निम्नलिखित प्रकार से समझा जाता है। नंबर एक आपका है तर्क। तर्क में है सत्ता, सार और विचार। अब आपका है तर्क, प्रकृति और आत्मा। तर्क में है सत्ता, सार और विचार। प्रकृति में आता है यांत्रिकी, भौतिकी और प्राणिकी। ये प्रकृति में आता है आपका, तो ये आपका प्रकृति में आता है। अब आत्मा में क्या है? अंतरात्मा, बाह्यात्मा और निरपेक्षात्मा। तो ये तीन तर्क आपको यहाँ पे, ये तीन, तीन आपको जो है चरण बताए गए हैं, जो हम सर्वव्यापी यानी कि सर्वव्यापक तरह के रूप में जानते हैं। उसके बाद फिर आता है कि इस श्रृंखला का क्रम तर्कसंगत है, समय के अनुसार नहीं, अर्थात यह आवश्यक नहीं कि तर्क तथा तर्क था फिर प्रकृति और फिर आत्मा आई। इसका अर्थ यह है कि यदि हम विचार करना प्रारंभ करते हैं तो सबसे पहले तर्क पर आते हैं। बिल्कुल सही बात है। आप लोग कर कोई भी विचार करेंगे तो सबसे पहले कहाँ आएँगे? तर्क पर।
उसके बाद फिर हम, हमें किसी वस्तु की सत्ता का ज्ञान होता है, फिर उस वस्तु के विचार का सार समझ में आने लगता है और अंत में हम उसके, इसके बारे में हम विचार कर बनाते हैं। विचारों की अधिक स्पष्टता से समझने के लिए हमें प्रकृति के उदाहरणों का सहारा लेते हैं तथा इसमें यंत्र विज्ञान, भौतिक विज्ञान एवं प्राणी विज्ञान के सिद्धांतों का ज्ञान होता है और इन प्राणियों एवं भौतिक वस्तुओं में आत्मा नहीं होती। विकास क्रम में आगे ऐसी तरह ही आती है जब हमें आत्मा का भी बोध होता है। पहले हमें अपनी ही अंतर, आंतरिक आत्मा का ज्ञान होता है, फिर बाह्य आत्मा का, जिसके अंतर्गत चार आचार शास्त्र, राजनीति और विधान शास्त्र आते हैं और अंत में मनुष्य के निरपेक्ष आत्मा अर्थात कला, धर्म, दर्शन आदि का ज्ञान होता है। फिर आता है आपका द्वंद्वात्मक पद्धति का विशेषताएँ। तो अभी तो हमने आपको द्वंद्वात्मक सर्वव्यापी तरई के बारे में बताया था। अब आता है इसके पद्धति की विशेषताएँ। क्या है इसकी विशेषताएं? हीगल महोदय जी के अनुसार फर्स्ट नंबर बताई गई है कि सत्य के अन्वेषण का अद्वितीय तरीका क्या है कि द्वंद्वात्मक पद्धति द्वारा हीगल ने सत्य के अन्वेषण का व्यवस्थित नियम बताया है। हीगल ने यही दर्शाया है कि किसी भी वस्तु की वास्तविकता एक वस्तु की उसकी प्रतिकूल वस्तु से तुलना करके ही की जा सकती है। अतः भलाई का अस्तित्व इसलिए है क्योंकि बुराई का अस्तित्व है। भलाई का अस्तित्व इसलिए है क्योंकि बुराई का अस्तित्व भी जमा है। गर्मी का इसलिए है क्योंकि सर्दी भी है। बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट हम चल रहे हैं दोस्तों। तो ये होता है सत्य के अन्वेषण का अद्वितीय तरीका। अब सेकंड क्या है दोस्तों? सेकंड यहाँ पे है कि विकास, संघर्ष ही विकास का निर्धारक है। इसमें क्या है दोस्तों कि द्वंद्वात्मक पद्धति का मूल मान्यता है कि प्रगति या विकास दो परस्पर विरोधी वस्तुओं या शक्तियों में द्वंद्व या संघर्ष का परिणाम है। वस्तुतः व्यक्ति और समाज का विकास सीधी रेखा में नहीं होती है, तो ये संघर्ष ही विकास का निर्धारक है। थर्ड नंबर क्या बताया है? स्वतः प्रेरित और स्वतः संचालित। स्वतः प्रेरित और स्वतः संचालित। इसमें क्या है कि इस पद्धति की प्रमुख विशेषता इसमें स्वतः संचालित होने का गुण है और इसकी स्वतः चलायमान होने की शक्ति का आधार इसमें निहित अंतःविरोधी संघर्ष की प्रवृत्ति है। संवाद धीरे धीरे स्वतः प्रतिवाद बन जाता है और प्रतिवाद स्वतः ही संवाद बन जाता है। संवाद नया वाद बनकर प्रतिवाद का जन्म देने के लिए बाध्य होता है। और हीगल ने ऐसे ऐतिहासिक, ऐसे यानी कि हीगल जी ने इसे ही ऐतिहासिक आवश्यकता कहा है। बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है दोस्तों ये, तो इसे ही ऐतिहासिक क्या बताया है इन्होंने, आवश्यकता कहा है। तो ये स्वतः प्रेरित और स्वतः संचालित। तो ये तीन पॉइंट थे आपके। सत्य अन्वेषण का अद्वितीय तरीका, सेकंड था संघर्ष ही विकास का निर्धारक, और थर्ड है आपका स्वतः प्रेरित और स्वतः संचालित। ये तो ये आपका होता है द्वंद्वात्मक पद्धति की विशेषता। और जो हम आपको त्रयी व्यापक वाला बताया है, जिसमें तर्क बताया आपको, प्रकृति बताया आपको और आत्मा बताया। तो इस तरीके से हीगल जी महोदय जी के अनुसार जो द्वंद्वात्मक पद्धति है उसे आपको यहाँ पे क्लियर किया। तो आई होप दोस्तों वीडियो आप लोग को अच्छी लगी होगी, पेपर समझ में आपको ज़रूर आया होगा प्रश्न। तो दोस्तों अगली वीडियो में हम आपके साथ फिर से उपस्थित होंगे, इसी के साथ अगली वीडियो में हम आपके साथ उपस्थित होंगे। और इसी के साथ दोस्तों धन्यवाद।